ओम शांति। आठ तारीख के महावाक्य हैं, बाबा आए हैं तुम्हें बहुत रुचि से पढ़ाने, तुम भी रुचि से पढ़ो, नशा रहे हमको पढ़ाने वाला स्वयं भगवान है। प्रश्न है, तुम ब्रह्मा कुमार कुमारियों का उद्देश्य व शुद्ध भावना कौन सी है? जवाब है, तुम्हारा उद्देश्य है कल पाँच हजार वर्ष पहले की तरह फिर से श्रीमत पर विश्व में सुख शांति का राज्य स्थापन करना। तुम्हारी शुद्ध भावना है कि श्रीमत पर हम सारे विश्व को सदगति करेंगे। तुम नशे से कहते हो हम सबको सदगति देने वाले हैं। तुम्हें बाबा से पीस प्राइज मिलती है, नरकवासी से स्वर्गवासी बनना ही प्राइज लेना है। ओम शांति। मेन पॉइंट्स हैं। कई कई बच्चों को ख्याल चलता है बस ऐसे ही चक्कर लगाते रहेंगे, इससे छूट नहीं सकते हैं। बाबा कहते बच्चे नहीं, इससे छूट नहीं सकते हैं। ऐसा खेल कई कहते रचा ही क्यों जिससे छूट नहीं सकते, इस आवागमन के दुख सुख से छूट जाएं। बाबा कहते ये हो नहीं सकता, ये कोशिश करना व्यर्थ है। एक भी आत्मा पार्ट से छूट नहीं सकती। आत्मा में अविनाशी पार्ट भरा हुआ है, वह अनादि अविनाशी एक्यूरेट एक्टर है। श्रीमद् भागवत गीता में शुरू में और पिछाड़ी में एक शब्द आता है, मन मना भव। बाबा कहते हैं ये पढ़ाई तुम्हें पढ़ाई जाती है राजा बनने के लिए, बाकी पुरुषार्थ करते रहो। और बाबा ने कहा सबसे बड़ा तीर्थ ये भारत ही है, क्योंकि इसमें भगवान आते हैं, भगवान आते हैं, इसलिए शिव बाबा कहते हैं ये महान तीर्थ स्थान है। शिव बाबा को बुलाया है, आओ दुखों से लिबरेट करो, तो बाबा आते हैं, दुखों से लिबरेट करते हैं और चले जाते हैं। इसलिए शिव बाबा के बारे में कभी भी मरना शब्द यूज़ नहीं किया जाता, क्योंकि बाबा आते और जाते हैं। जैसे शिवानंद ने शरीर छोड़ा तो कहेंगे शरीर छोड़ा, फिर उसका क्रियाक्रम करते हैं। शिव बाबा की कोई भी क्रियाक्रम सेरेमनी नहीं की जाती है। बाप कहते क्रियाक्रम मनुष्यों के होते हैं, मेरा नहीं होता है। अभी सबसे तीखा नरक है जहाँ सौ परसेंट दुख और अशांति है। बाबा फिर तीखा स्वर्ग बनाते हैं जहाँ सौ परसेंट सुख और शांति होती है। कई कई अपने को ब्रह्म ज्ञानी कहते हैं, ब्रह्म को ही ईश्वर समझ लेते हैं। बाबा कहते हैं ये उनका ब्रह्म है, मैं आकर के सबके भ्रम दूर कर देता हूँ। इसीलिए कहते हैं प्रभु तेरी गतमत न्यारी। बाबा कहते बच्चे मैं आकर के सबको सदगति देता हूँ, मेरी गति इतनी न्यारी है कि मैं पूरे विश्व को ही चेंज कर देता हूँ। बाबा को कई बच्चे कहते बाबा हमें दिव्य दृष्टि की चाबी दे दो। बाबा कहता मैं दिव्य दृष्टि की चाबी नहीं देता हूँ, ये चाबी मेरे ही पास रहती है, मैं तुम्हें स्वर्ग का मालिक बनाता हूँ। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। धारणा के लिए सार है, दैवी गुण धारण कर श्रीमत पर भारत की सच्ची सेवा करनी है। अपना भारत और सारे विश्व का कल्याण बहुत बहुत रुचि से करना है। ड्रामा की अनादि अविनाशी नूंद को यथार्थ समझ टाइम वेस्ट करने वाला पुरुषार्थ नहीं करना है। व्यर्थ ख्यालातों में नहीं चले जाना है। वरदान है एकाग्रता के अभ्यास द्वारा एक रस स्थिति बनाने वाले सर्वसिद्धि स्वरूप भव। जहाँ एकाग्रता वहाँ स्वतः एक रस स्थिति है। एकाग्रता से संकल्प, बोल और कर्म व्यर्थपन सब समाप्त हो जाता, समर्थपन आ जाता है। एकाग्रता अर्थात एक ही श्रेष्ठ संकल्प में स्थित रहना, जिस एक बीज रूपी संकल्प में सारा वृक्ष रूपी विस्तार समाया हुआ है। एकाग्रता को बढ़ाओ तो सर्व प्रकार की हलचल समाप्त हो जाएगी, सब संकल्प बोल कर्म सहज सिद्ध हो जाएंगे। इसके लिए एकांतवासी बनो। स्लोगन है, एक बार की हुई गलती को बार बार सोचना अर्थात दाग पर दाग लगाना, इसलिए बीती को बिंदी लगाओ। आज का स्वमान है, मैं सिद्धि स्वरूप एकाग्रचित आत्मा हूँ। ओम शांति।